नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नरेंदर भारदवार जो स्वागत करता हूँ आपका और हमारे चैनल टैग गाइज में दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एरिटल ट्रिक के बारें बताऊँगा कि आप कैसे यूसी हैंडलर के थूरू एरिटल ट्रिक को यूज कर सकते हैं त जरूर चेक कर ले तो चलिए बीडियो चुरू करते हैं सबसे पहली मैं मेरा इंटरेट मेरी एरिटिल समय कर लेता हूँ और इसके मापको बता दू कि आपका मेन बैलेंस जीरो होना चाहिए और आपका डाटा बैलेंस भी जीरो ही होना चाहिए मापको दिखा देता हूं कि मेरा मेन बैलेंस प्लस डाटा बैलेंस दोनों ही जीरो है अब यह तक नेटवर्क नहीं आया है कि ओके अब शायर नेटवर्क आज जाना चाहिए हाँ अभी नेटवर्क आ गया है सो मैं आपको दिखा देता हूं कि मेरा मेन बैलन्स और डाटा बैलन्स दोनों ही जीरो है कि देख लिजिए डाटा इस जीरो एंड बैलन्स इस और और सो जीरो कि मापको कुछ सर्फ करके भी दिखा देता हूं कि सर्फ होगा या नहीं होगा मैं आपके फेस्बुक ही ओपन करता हूं तो आप देख सकते हैं कि फेस्बुक ओपन नहीं हो रही है मैं न्यू टैब में यूट्यूब भी एक बार ओपन पर रख देता हूं तो आप देख सकते हैं कि कुछ भी अभी ओपन नहीं हो रहा है मैं दूसरे ब्राउजर में भी आपको एक बार चेक करवा देता हूं देखें दोस्तों कुछ भी ओपन नहीं हो रहा है इसका मतलब मेरे पास ना ही डाटा है ना ही बैल्स है तो दोस्तों आपको करना क्या है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको यूसी हैंडलर का लिंक प्रोवाइड़ है तो आप वहां पर जाए यूसी हैंडलर को डाउनलोड करिए और फिर आप उसको ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा यहाँ पर आपको आपके यूसी हैंडलर की सेटिंग्स चेंज करने हैं मैं आपको बता दूं कि आपको क्या-क्या चीज़ चेंज करनी है दोस्तों मैं आपको रिक्वेस्ट करेंगा कि आप खुद से कुछ भी चेंज मत करिएगा क्योंकि फिर वह ट्रिक काम नहीं करेगी अजिए और सब्सेपहल ने आप रिमुव होस्ट रिमूव पॉर्ट करिएगा व्रॉक्सी टाइभ अपको रियल होस्ट चूुज करना है ropic कस्टम हेडर आपको एक्स औनलाइन फॉस्ट अब को अबथा दू एक्स ऑनलाइन को ओन टैन एच होस्टका एच यह तिनों आप आपको capitals में रखना है guys proxy server आपको as it is one dot a little dot in small letters में रखना है real proxy type आपको default रखना है real proxy port आपको 80 रखना है अगर आपका 80 वर्क ना करें तो आपको 448 चूज करना है और इसके बाद मेरा 80 वर्क कर रहा है तो मैं इसलिए यहाँ पर 80 रखना हूँ इसके बाद आपको इसको save कर देना है save करते हैं एक ऐसा interface आपके सामने आएगा यहाँ पर आप जो भी चाहें वह आप सर्फ कर सकते हैं मैं आपको Google ओपन करके दिखाता हूं ओके राइट नाओ फेस्बुक और यूट्यूब तो ऐसा नहीं है कि आप इन तीनों में से सर्च कर सकते हैं यहाँ पर कुछ भी सर्च कर सकते हैं मैं आपको दिखा देता हूं यह ट्रिक काफी अच्छी स्पीड भी हमें प्रोवाइड करती है अप यहां से जो चाहें वह सर्फ कर सकते हैं एजली और आपको बता दू कि ये ट्रिक सेर्फ आपके UC हैंडलर में ही वर्क करेगी और कहीं वर्क नहीं करेगी मैं अभी UC हैंडलर से बाहर हूँ और मैं भी Chrome में Facebook अगर चला रहा हूँ तो यह यहां भी नहीं चलेगी अपने देख लिया होगा अभी तक यूसी हैंडलर में Facebook ओपन हो गई थी वर इधर नहीं हो रही है तो दोस्तों इस वीडियो में आज के लिए इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो परसंद आया हो तो जरूर लाइक करिएगा कोई कमेंट हो आपको कोई सुझाव हो तो उसक करना मत भूलेगा गाइस एंड चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही मत भूलेगा थैंक्यू गाइस